So hello and welcome back guys, this is Prabhat Thakur और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यूट्यूब के नई टैक्स पॉलिसी या नए टैक्स लॉज के बारे में। तो बेसिकली अभी करंटली यूट्यूब ने एक नया टैक्स पॉलिसी निकाला है या फिर एक नया टैक्स लॉ निकाला है, जिसको लेके आजकल लोग काफ़ी चर्चा कर रहे हैं और ये चीज़ें काफ़ी हाइप में है कि लाइक हर तरफ ये बात हो रही है कि क्या हम लोगों को, जो कि हम यूट्यूब क्रिएटर्स हैं, हम लोग यूट्यूब पार्टनर पॉलिसी प्रोग्राम के थ्रू रिवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, तो क्या हम लोगों को टैक्स पे करना पड़ेगा, कितना पे करना पड़ेगा, किस कंट्री के लिए पे करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें, ये सारी की सारी जो भी आपकी गाइडलाइंस है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूँ। सो my self Prabhat Thakur और चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो जो मेनली ये लॉ है ये कॉन्स्टिट्यूट करता है या फिर उन लोगों को कंस्टिट्यूट करता है जो यूएस के रेजिडेंट्स हैं, और क्रिएटर जो है वो क्रिएटर किसी भी कंट्री का हो। मतलब अगर मैं यूट्यूब के ऊपर चैनल बनाता हूँ तो मेरा कंट्री कोई सा भी हो, मेरे को उस पर्टिकुलर ऑडियंस पे रिवेन्यू पे करना पड़ेगा, उस पर्टिकुलर ऑडियंस पे टैक्स पे करना पड़ेगा जो यूएस की होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ, जो कि मैं करता हूँ इंडिया से बिलोंग, अगर मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ और मेरे पास फिफ्टी परसेंट ऑफ ऑडियंस यूएस की है फॉर एग्जाम्पल, और 50% ऑफ ऑडियंस जो यूएस की है, और उससे मेरे को मान के चलो अगर मेरा टोटल रिवेन्यू थाउजेंड डॉलर्स है पर मंथ और मेरे को फाइव हंड्रेड डॉलर्स यूएस की ऑडियंस से मिलते हैं, तो ऐसे में जो फाइव हंड्रेड डॉलर्स हैं मेरे को उनके ऊपर टैक्स पे करना पड़ेगा, ना कि जो रेस्ट ऑफ फाइव हंड्रेड डॉलर्स हैं जो मेरे को दूसरे कंट्रीज से मिलते हैं उनके ऊपर। मेरे को सिर्फ और सिर्फ टैक्स पे करना है उस ऑडियंस के ऊपर, उस रिवेन्यू के ऊपर जो मेरे को यूएस से आ रहा है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कितना रिवेन्यू मेरे को, कितना टैक्स मेरे को पे करना पड़ेगा। तो अगर मैं डॉक्यूमेंट्स टैक्स के यूएस टैक्स इन्फो के डॉक्यूमेंट सबमिट करता हूं, वो फॉर्म फिलअप करता हूं, तो मेरे को जो we can say treaty है उसके हिसाब से जीरो टू थर्टी परसेंट के बीच में टैक्स पे करना पड़ सकता है, सिर्फ यूएस की ऑडियंस के ऊपर, और वो भी मेरे कंट्री के ट्रीटी के हिसाब से। For example different different countries है, लाइक मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ तो इंडिया का यूएस के साथ अगर कोई ट्रीटी हुआ है, कोई संधि हुआ है टैक्स को लेके, तो मेरे को उसके अकॉर्डिंग पे करना पड़ेगा। और अगर आप इंडिया से बिलोंग करते हैं तो मैं आपको बता दूं तो हमारा जो ट्रीटी है, हम लोगों को ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, हम लोगों को सिर्फ फिफ्टीन परसेंट पे करना पड़ेगा, और वो भी सिर्फ ऑडियंस, उस ऑडियंस के ऊपर जो यूएस से बिलोंग करती है। ठीक है, वरना अगर हम लोग tax info we can say fill up नहीं करते तो हम लोगों को ट्रीटी बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। हम लोगों को जीरो से थर्टी परसेंट के बीच में अगर हम लोग देखें तो twenty four to twenty seven percent tax pay करना पड़ेगा। ठीक है, अगर हम लोग टैक्स इन्फो के डॉक्यूमेंट्स फिलअप नहीं करते, लेकिन अगर हम लोग डॉक्यूमेंट्स फिलअप कर देते तो हमको हमारी कंट्री के हिसाब से, जो हमारी कंट्री का यूएस के साथ ट्रीटी हुआ है, जो संधि हुआ है, उसके हिसाब से हम लोगों को जो है टैक्स फिलअप करना पड़ेगा। अब आप एक नॉर्मल सी चीज़ समझो कि लाइक मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ, ये वीडियो में आप लोग हिंदी में देख रहे हो तो आप इंडिया के क्रिएटर होंगे, हद से ज़्यादा आप पाकिस्तान के क्रिएटर हो सकते हो या फिर आप लोग उस कंट्री के क्रिएटर हो सकते हो जहाँ पे हिंदी समझी या बोली जाती है। अब हिंदी में हम लोग अगर हम लोग वीडियो क्रिएट कर रहे हैं, कंटेंट क्रिएट करते हैं, तो जनरली बहुत कम परसेंट ऑफ ऑडियंस यूएस का होने वाला है। ठीक है, मतलब अगर आपका हंड्रेड परसेंट ऑडियंस है तो उसमें से मुश्किल से मुश्किल एक या दो परसेंट ऑडियंस यूएस का होगा और उस एक या दो परसेंट से आपको सिर्फ और सिर्फ महीने का एक या दो डॉलर बन रहा होगा, ठीक है। और उस पर भी आपको अगर आप इंडिया से बिलोंग करते हो, अगर आप US tax info fill up करते हो तो आपको मुश्किल से पंद्रह परसेंट पे करना है उसका भी। तो यार दिक्कत क्या है, हम लोगों को डरने की, घबराने की, हाइप बनाने की कोई जरूरत नहीं है। एक नॉर्मल सी चीज़ समझने वाली है कि अगर कोई बंदा इंग्लिश कंटेंट क्रिएट करता है, उस लैंग्वेज में कंटेंट क्रिएट करता है जो यूएस में समझी बोली जाती है और उसके पास एक अच्छा खासा ऑडियंस बेस है यूएस के थ्रू, तो उस लोगों, उस बंदे के लिए, उस बंदे के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करना, उस बंदे के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है थोड़ा सा चिंता करना कि हाँ यार मेरा रिवेन्यू थोड़ा घट जाएगा पहले के कंपैरेटिवली। लेकिन हम लोगों को जो इंडिया से बिलोंग करते हैं, हम लोगों को इस पर चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है अगर आप लोग हिंदी में कंटेंट बनाते हो। लेकिन अगर आप लोग, कुछ लोग ऐसा होते हैं जो यूएस की ऑडियंस को टारगेट करते हैं, क्योंकि यूएस का जो सीपीएम था, जो सीपीसी था, वो काफ़ी हाई था कीवर्ड्स के ऊपर, तो वो लोग क्या करते थे, वो यूएस की ऑडियंस को टारगेट करते थे। उन लोगों के लिए चिंता की बात है क्योंकि उन लोगों के लिए अभी टैक्स पे करना कंपलसरी है। अगर वो लोग टैक्स के डॉक्यूमेंट्स फिलअप करते हैं तो आपको उन लोगों को उसके कंट्री के हिसाब से, अगर वो इंडिया से बिलोंग करते हैं, ट्रीटी के हिसाब से पे करना पड़ेगा, लाइक फिफ्टीन परसेंट इंडिया के लिए और भी कंट्रीज़ के लिए मैं आपको लिस्ट प्रोवाइड कर दूंगा अगर आप लोगों को चाहिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और अगर वो लोग टैक्स का जो we can say document fill up नहीं करते हैं तो उनको 24 to 27% tax fill up करना पड़ेगा। और ये जितने भी रूल्स हैं ये सारे लगेंगे जून की अर्निंग के बाद, ठीक है। अभी आपके पास तीन महीने आराम से आप टैक्स का फॉर्म फिलअप कीजिए। और अगर आप वो टैक्स का फॉर्म फिलअप करना इतना ईजी है, अगर आप लोग चाहते हैं मैं उसके ऊपर एक वीडियो लेके आऊँ, मैंने खुद से टैक्स का फॉर्म फिलअप किया है, इतना ईजी है, आप लोगों को कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं लगाना, कुछ अपलोड नहीं करना, सिंपल कुछ दो चार सवाल हैं जिनके आपको आंसर करने हैं, उनका आंसर करते आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा और आप लोगों को बिल्कुल भी घबराने या चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी अगर आप लोग इंडिया के क्रिएटर्स हो तो बिल्कुल भी मत घबराओ। एक बार अपने यूट्यूब क्रिएटर स्टूडियो में जाके चेक करना कि आपका मेजर प्रोपोर्शन ऑफ ट्रैफिक कहां से आ रहा है, या फिर अगर हम लोग बात करें तो चेक करना कि यूएस से आपके पास कितना ट्रैफिक आ रहा है। उसके बेसिस पे आप लोग डिसाइड करना कि आपको वो टैक्स फॉर्म्स या टैक्स की डिटेल्स फिलअप करनी है या नहीं करनी है। अगर आपके पास मुश्किल से एक या दो परसेंट ऑफ ट्रैफिक है यूएस से तो कोई जरूरत नहीं है, नहीं भी आप फिलअप करोगे, पाँच परसेंट तक का भी ट्रैफिक है तो नहीं भी फिलअप करोगे तो कोई ज़्यादा अंतर नहीं पड़ेगा, मुश्किल से एक दो डॉलर का अंतर पड़ेगा, वो चल जाता है। और अगर आप लोगों के पास अच्छा खासा ट्रैफिक है यूएस से, आप इंग्लिश में कंटेंट क्रिएट करते हो तो आप लोगों को tax fill up, tax info fill up करने की जरूरत है। ऐसे में फिलअप कीजिए जाके। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं इसके ऊपर और वीडियो बनाऊँ कि लाइक टैक्स फॉर्म कैसे फिलअप करना है, या फिर इंडिया के लिए, इंडिया के क्रिएटर्स के लिए क्या बेनिफिशियल रहने वाला है, इंडिया के क्रिएटर्स को क्यों नहीं घबराना चाहिए, तो उसके लिए आप मेरे को कमेंट डाउन कर सकते हैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने और भी दोस्तों के साथ जो क्रिएटर्स हैं यूट्यूब के ऊपर, जिन लोगों की अर्निंग यूट्यूब पे डिपेंड करती है। तो ये थी हमारे आज की video. Thank you so much for watching the video. If you like this video, share it and subscribe to our channel. Thank you so much.